आपके सामने ये न्यू टिहरी की वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है, टिहरी गढ़वाल से प्राइमरी टीचर्स के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वैकेंसी आ चुकी है। 19 तारीख की ये वैकेंसी है, 19 नवंबर यानी कल की, कल शाम को आई थी ये, ठीक है। और ऐसे ही बाकी डिस्ट्रिक्ट की भी जल्द आने वाली है। इससे पहले बागेश्वर की भी कल ही निकल चुकी है, मैंने आप वीडियो डाल दी है, नहीं देखी होगी तो भाई देख लेना। एंड इसको आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो भरिए। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ इसके बारे में। इन फॉर्मों को आप कोई भी भर सकता है। एक तो पहली बात ये है, डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं है ये। आप मान लीजिए उत्तराखंड में कहीं भी रहते हैं, आप भर सकते हैं फॉर्म, पहली चीज़ ये है, ठीक है। और अब बताते रहता हूँ मैं इसमें क्या-क्या चीज़ दी गई है। पहली चीज़ है इसमें कि ये जो वैकेंसी हैं ये आपको कैटेगरी वाइज बांट दी गई हैं, यानी कि सामान्य श्रेणी के 145 पद हैं, अनुसूचित जाति के 52 हैं और ओबीसी के 38, फिर ईडब्ल्यूएस के 27 और अनुसूचित जनजाति के 11 पद हैं, ठीक है। और इसके बाद ये दे रखा है इन्होंने आवेदन पत्र का प्रारूप, यानी कि ये फॉर्मेट है आपका। फॉर्मेट मैं कल भी बता चुका हूँ कैसे भरना है, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ आपको ताकि कुछ प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए, पहले आवेदन, आवेदक का नाम यानी आपका खुद का नाम जो फॉर्म भर रहा है, फिर पिता का नाम, माता का नाम, पति का नाम, अगर आप मैरिड गर्ल हैं तो अपने हस्बैंड का नाम लिखिए। फिर जन्मतिथि आपकी क्या है वो डालिए। गृह जनपद का नाम यानी आप कहाँ का डोमिसाइल है वो डालिए। स्थायी पता कहाँ रह रहे हैं फ़िलहाल, एंड पत्र व्यवहार का पता यानी कि अपना एड्रेस डाल देंगे यहाँ पे। फिर मोबाइल नंबर डाल दें। नेक्स्ट है दिनांक 1 जुलाई 2020 को आप कितने साल के हो गए थे तो उसको गणना करके यहाँ डालिए। ओके, नाउ ये जो फॉर्म भरना है ये मेन चीज़ है, ये मैं आपको बताता हूँ कैसे भरा जाएगा। देखिए, फर्स्ट इज़ हाई स्कूल. आपने हाई स्कूल कब किया था, वर्ष, तो मान लीजिए 2008 में किया है तो यहाँ डालिए 8। श्रेणी कौन सी थी, डिविजन, तो श्रेणी प्रथम द्वितीय तृतीय फर्स्ट सेकंड थर्ड दो भी हो यहाँ डाल दें। फिर विषय, क्या विषय थे, पूरे विषय डालिए, Hindi English math science social, छोटा छोटा करके भले ही डाल दें पर यहाँ पर डालिए। प्राप्तांक एंड पूर्णांक, पूर्णांक है टोटल कितने मार्क्स का था, यानी कि जैसे हाई स्कूल में टोटल सारे सब्जेक्ट 500 नंबर के थे तो यहाँ पूर्णांक में डालें, और प्राप्तांक 500 में से कितने आए आपके, 300 आए, 250 आए, जो भी आए यहाँ लास्ट में परसेंटेज डाल दें। ओके, तो ये होने के बाद ऐसे ही सारे के सारे आप इंटर, स्नातक, डीएलएड सब कुछ डाल दें, ठीक है, डल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो साइड में है मेन, ये मैं बता देता हूँ, इसी के बेस से आपकी मेरिट लगने वाली है। और इसको कैसे भरेंगे वो मैं बता दूँ। देखिए, हाई स्कूल सबसे ऊपर है और उसमें लास्ट में अंकों की प्रतिशत गुणा जीरो पॉइंट पिचहत्तर बटा दस, यानी कि जैसे मान लीजिए फिफ्टी परसेंट आई आपकी, तो fifty multiply by zero point seventy five divided by ten, तो जो भी आएगा यहाँ पे वो आप लिख देंगे इस खाली कॉलम में। ओके, ये समझाने के लिए बताया गया है आपको। और ऐसे ही सारे निकाल दें आप। इसके अलावा आप बीएड कर रहे हों या डीएलएड कर रहे हों तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिकल के अलग मार्क्स डालने हैं एंड थ्योरेटी के, थ्योरी के अलग डालने हैं। समझ में आ गया? सी टेट, अब सी टेट का भी यही है। सी टेट में मान लीजिए आपकी सेवेंटी परसेंट है, seventy into one divided by ten, तो जो भी आएगा वो यहाँ डाल दें आप, ठीक है। तो इसी के बेस से आपकी मेरिट लगने वाली है। ये आपके बीएड के बारे में मैं बता रहा था, ना कि डीएलएड। डीएलएड का ये फॉर्मेट नहीं है, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि डीएलएड वाले भी इसी को, डीएलएड वालों का कुछ नहीं डाला जाता है, वो अपने आप निकालेंगे आपकी डीएलएड की, ठीक है। टेट के बेस से उनका अलग है। तो इसके बाद विषय वर्ग, अगर आप विज्ञान से हैं, ट्वेल्थ कॉलम की बात करूँ, ट्वेल्थ नंबर की बात करूँ, तो विज्ञान वाले विज्ञान लिख दें यहाँ पे, और विज्ञानोत्तर यानी आर्ट्स वाले हैं तो आर्ट्स वाले आर्ट्स लिख दें यहाँ, विज्ञानोत्तर लिख दें। फिर आरक्षण श्रेणी से जो भी आरक्षण श्रेणी है आपकी यहाँ डाल दें, और अगर आपके पास प्रमाण पत्र है तो उसे भी उसमें अटैच कर दें। नेक्स्ट है फोर्टीन पे संग्रहों की संख्या, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट जितने भी हैं दस बारह तेरह उनको गिनिए और यहाँ पे लिख दीजिए। साइड में हस्त अपना नाम लिखिए, हस्ताक्षर करिए, बस हो चुका है, और इस फॉर्म को डाल दीजिए। अब मैं बताता हूँ अगला क्या है। इतना ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसमें लिखा है कि 50% साइंस वालों के लिए वैकेंसी है, 50% आर्ट्स वालों के लिए वैकेंसी, ओके। 50-50% का रेशियो है इसमें। अब इसमें आप डीएलएड किया हो या बीएड किया हो, कुछ भी दोनों मान्य है, ठीक है। या डीएलएड के अलावा बीएलएड करते हैं वो भी मान्य है इसमें, चार साल का, तो आप फॉर्म भर लें। इसको सिर्फ वही भर सकते हैं जो उत्तराखंड स्टेट से बिलोंग करते हैं, अदर स्टेट्स के मान्य नहीं है यहाँ पे, ठीक है। बार बार आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो मैं बता देता हूँ कि अदर स्टेट्स वाले इस फॉर्म को ना भरें, ना उनके लिए नहीं है ये फॉर्म। अब और क्या चीज़ है, देखिए पंद्रह दिसंबर इस फॉर्म को भरने की लास्ट डेट है, वहाँ तक पहुँच जाना चाहिए ये, ठीक है। इसमें एक और चीज़ दी गई है, अगर आप राज्य सरकार द्वारा आपने आ, अगर आप टीचर हैं और सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल में पढ़ा रहे हैं तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, और उस एक्स्ट्रा मार्क्स को पाने के लिए आपको उप शिक्षा अधिकारी के यहाँ जाकर एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवाना है और वो इस फॉर्म में अटैच करना है, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। और ये बहुत बेनिफिट वाली बात है, मेरे ख्याल से एक साल के एक नंबर या दो नंबर मिलते हैं, ठीक है। तो उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिट हो गया। हाँ, इसमें शर्त यह है कि इकतीस मार्च <coughs> सॉरी इकतीस मार्च 2019 से पहले का वो लड़का जॉब पे होना चाहिए, ठीक है, तभी वो अपना सर्टिफिकेट उसमें लगा सकता है, वरना वो मान्य नहीं है, आप मत लगाइए वो सर्टिफिकेट। तो मैं बता चुका हूँ पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, फिफ्टीन दिसंबर तक ये फॉर्म भर जाना चाहिए और मतलब उनके पास पहुँच जाना चाहिए भरने के लिए, तो जितनी जल्दी आप भर लें, ठीक है। ये इस फॉर्म का फॉर्मेट आपके सामने रखा गया है, इस फॉर्मेट को स्क्रीनशॉट लेके आप इंटरनेट से निकलवा सकते हैं।
तो यही इन्फॉर्मेशन थी। इसके अलावा और क्या है कि बाकी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सब के भी आने वाले हैं, मैं उनको तुरंत आपके पास पहुंचाऊंगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप नीचे लिख के मुझे कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा, ठीक है। और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि सारी डिस्ट्रिक्ट के आने वाली हैं, कोई भी इन्फॉर्मेशन छूट ना जाए। और आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो इन्फॉर्मेशन छूट जाएगी और ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे हैं ये, ऐसा नहीं है कि एक महीने फॉर्म भरने के लिए दिया जाएगा, और पंद्रह पंद्रह दिन लगभग सिर्फ फॉर्म भरने के लिए ही मिल रहे हैं, ऐसा कुछ ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे हैं। तो कृपया इस फॉर्म को जल्द से जल्द भरें और बाकी डिस्ट्रिक्ट की भी विज्ञप्ति पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you everyone.